कमलेश, Maharashtra सरकार इसको लेकर किस तरह से गंभीर है और क्या कुछ प्रतिक्रिया सामने आई है? क्या CM ने कुछ इसको लेकर स्टेटमेंट दिया है या फिर गृह मंत्री ने या फिर किसी भी मंत्री ने?
देखिए, थोड़ी देर बाद आ, हमें आ, इस बारे में जानकारी मिल रही है Maharashtra के विधानसभा से। थोड़ी देर में Maharashtra के उप, उप मुख्यमंत्री और Maharashtra के गृह मंत्री देवेंद्र फडणवीस इसके बारे में जल्दी बयान करेंगे। आ, आला पुलिस अधिकारियों से, एटीएस के अधिकारियों से लगातार संपर्क में है गृह मंत्री का कार्यालय और थोड़ी देर में इसका बयान आधिकारिक तौर पर दोनों सदनों में किया जाएगा, Maharashtra विधानसभा में और विधान परिषद में भी। हालांकि जिस तरह की जानकारी उभर कर आ रही है, शायद ओमान से बोट हो सकती है ऐसा बताया जा रहा है, जिस तरह की डिटेल्स उस पर पाई गई थी, लेकिन हालांकि आधिकारिक तौर पर इसकी पूरी डिटेल्स आनी बाकी है। और जिस तरह का जिक्र इस थोड़ी देर पहले मुनीश कर रहे थे रायगढ़ जिले के बारे में, जिनका कहना था रायगढ़ में इससे पहले दीघी में इसी तरह के हथियार बरामद किए गए थे जब उन्नीस नब्बे के दशक में Mumbai में बम धमाके हुए थे, तो बड़ी पैमाने पर आरडीएक्स वहां पर उतरा था, लैंडिंग स्पॉट के तौर पर उसे इस्तेमाल किया गया था।
जी।
इसीलिए इस बात को लेकर काफी सीरियस तरीके से जांच होगी। हालांकि ये अबेंडन बोट है, बहकर यहां पर आया, ये सारी पॉसिबिलिटीज होते हुए भी पूरी तरह से जांच की जाएगी। अगर अबेंडन भी था तो इसके ऊपर इतनी बोट पर इतने बड़े पैमाने पर हथियार क्यों थे, कैसे पाए गए थे और किस तरह से चाहे कोस्ट गार्ड हो, नेवी हो, इनके चंगुल से, इनके नजरों से कैसे पहुंचकर सीधी यहां पर यह बोट आई है, इन सारी चीजों की जांच इस वक्त की जाएगी।
जी।
स्थानीय पुलिस प्रशासन भी बाकी चीजों को लेकर यहां पर लोगों से अपील तो कर ही रही है कि अफवाह पर विश्वास ना करें, लेकिन नाकाबंदी की गई, हाई अलर्ट जारी किया गया और हर संदिग्ध वहां पर मूवमेंट पर पुलिस यहां पर नजर बनाए हुए।
बिल्कुल।
और फिर से बता दूं, थोड़ी देर में आधिकारिक तौर पर Maharashtra के गृह मंत्री देवेंद्र फडणवीस इसके बारे में बयान देंगे।
जी।
क्यों आई थी ये बोट और क्या जानकारी मिल पाई है, थोड़ी देर में शायद साफ हो जाएगा।
ठीक कमलेश।